आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, welcome to Doubtnut. So question हमसे कह रहा है कि A M P D Q R W और B अगर सर्कल के सेंटर पे फेस करते हुए आठ लोग बैठे हुए हैं, जिसमें D जो है, D जो है वो लेफ्ट है फोर्थ में A के, जो कि A जो है वो M से M के राइट में थर्ड पोजीशन पर आता है। उसी तरह Q जो है, जो P है वो Q के लेफ्ट में थर्ड पोजीशन पर आ रहा है और जो Q है वो थर्ड है M के लेफ्ट से। उसी तरीके से R जो है वो थर्ड है to the right of W, जो कि सेकंड है to the right of B। तो हमें बताना है कि जस्ट Q के राइट में कौन बैठा है, जस्ट Q के राइट में। तो हम पहले इसका फिगर बना लेंगे यूजिंग आवर सर्कल, क्योंकि सर्कुलर टेबल पे बैठे हुए हैं वो लोग। तो आपको एट लोग बैठे हुए हैं, one two face to face, four seven and eight, ठीक है। अब क्या करना है, ये आपका सेंटर, सभी लोग फेस इस तरफ करके बैठेंगे, तो सभी का फेस अगर इधर है, सभी का लेफ्ट पोर्शन ये होगा, सभी का राइट पोर्शन इधर होगा। तो अगर मैं इसकी बात करूँ तो इसका लेफ्ट पोर्शन ये होगा और इसका राइट पोर्शन इधर होगा। उसी तरीके से इस पर्टिकुलर इसका भी अगर मैं बात करूँ तो इसका लेफ्ट पोर्शन इधर होगा और इसका राइट पोर्शन इधर होगा। सिमिलरली इसका भी आप देखो ये लेफ्ट लेफ्ट पोर्शन ही हुआ, राइट पोर्शन ही हुआ। तो ऐसे हमें देखना। अब हमें यहाँ पे देख रहा है कि पूरे डेटा में M जो है वो इंडिपेंडेंट है, वो किसी से कोई मतलब उसको नहीं है। तो M हम कहीं पे भी सेंटर में या कहीं भी बना लेते हैं, मैंने यहाँ M बना दिया। अब क्वेश्चन कह रहा है M के जस्ट राइट साइड में तीसरी पोजीशन जो है वो A की है, ठीक है। M के राइट में, M का राइट ये है, ये देखो M का राइट है, एक दो तीन, थर्ड पोजीशन जो है वो A का है। और कह रहा है D जो है वो A के लेफ्ट में चौथे नंबर पे है। तो अब ये देखो A है मेरा, तो A का ये राइट हुआ और A का लेफ्ट इधर हुआ, A के लेफ्ट में चौथी पोजीशन आओ, एक दो तीन चार, तो ये पोजीशन जो हुआ ये हो गया हमारा D का। एक स्टेटमेंट कंप्लीट। अब कह रहा है P जो है वो Q के लेफ्ट में तीसरे नंबर पे है, P जो है वो Q, अभी मैंने Q मेंशन नहीं किया, लेकिन कह रहा है जो M है, M के लेफ्ट में थर्ड पोजीशन पे Q है, तो आपका M ये है, M का थर्ड पोजीशन देखो लेफ्ट में वन टू थ्री, तो ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा Q हो गया। अब वही चीज कह रहा है कि Q के लेफ्ट के थर्ड पोजीशन पे P है, तो Q का लेफ्ट देखो ये होगा, क्योंकि फेस इधर है तो ये लेफ्ट हुआ, लेफ्ट में वन टू थ्री, ये थर्ड पोजीशन जो है ये हमारा किसका हो गया, P का हो गया, ठीक है।
अब क्वेश्चन कह रहा है आर जो है वो डब्ल्यू के राइट में थर्ड पोजीशन पर है और बी का सेकंड पोजीशन है वो राइट से डब्ल्यू, ठीक है। इसका मतलब डब्ल्यू जो है मेरा वो कहीं ना कहीं इधर सेंटर पे लाई कर रहा है। अब डब्ल्यू में भी ये क्वेश्चन कह रहा है कि डब्ल्यू से हमारा थर्ड साइड जो राइट का है वो मेरा क्या है, ये पॉइंट है मेरा बी है, ये सेकंड पोजीशन पे बी आ रहा है और इसका जो थर्ड पोजीशन आ रहा है वन टू थ्री, यहाँ पे मेरा आर आ रहा है। इसका मतलब अगर हम इसको सिंप्लीफाइड वे में बनाना चाहें तो हम इसको ऐसे बना सकते हैं और यहाँ लिख सकते हैं सिंपल सा B, this is my A, this is my P, this is my R, this is my M और this is my D, this is my W और ये मेरा हो गया Q। तो अब आप अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन कह रहा है कि जस्ट Q के इमीडिएट राइट में कौन है, तो ये Q अगर है तो Q का लेफ्ट साइड ये हुआ और Q का राइट साइड ये हुआ, तो Q के जस्ट राइट में कौन है, वो है W। तो हमारा जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा W। I hope this is clear to you. Thank you very much for watching this video.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।